हेलो गाइस, तो आज के वीडियो में हम करेंगे कंपैरिजन shaun clarida और sunit jadhav का। shaun clarida जिनको I don't remember हमने कभी भी पीक हिट करे हुए नहीं देखा हो। shaun clarida इस वक्त 40 साल के हैं और 40 साल की एज में जिस तरह की टॉप नॉच कंडीशनिंग और फिजिक shaun clarida स्टेज पर लेकर आ रहे हैं वो बियॉन्ड आउटस्टैंडिंग है। इस साल की shaun clarida की विन बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग थी। I mean yes, Angel Calderon और कमाल अलगार्दनी वर रियली गुड, बट वो दोनों ही एक तरह से सेकंड स्पॉट के लिए फाइट कर रहे थे, क्योंकि शॉन तो अपनी एक अलग ही लीग में ऑपरेट कर रहे थे, बहुत ही ज़्यादा आगे, हद से ज़्यादा पील्ड और condition with immense greenness and muscle maturity. ये सभी वर्ड्स shaun clarida के स्टेज वर्जन को डिफाइन करते हैं। और दूसरी तरफ sunit jadhav जो इस साल मुंबई प्रो में सेकंड प्लेस होल्डर बने। अगर ये शो sunit jadhav जीत जाते तो इस साल के ओलंपिया के स्टेज पर हमें दिखाई देते। फिर इस बारे में एक कंट्रोवर्सी सी भी रही कि हमीद जुमा जो ये शो जीते थे वो डिजर्व नहीं करते थे और sunit jadhav को जीतना चाहिए था, वगैरह वगैरह। उस कंट्रोवर्सी के बारे में हम यहाँ बात नहीं करेंगे, बट आज के वीडियो में मैं और भी बात करना चाहूँगा कंपैरिजन से पहले ऐसे चार indian athletes की जो मेरे फेवरेट हैं और जिन्हें मैं एक्चुअल में देखता हूँ ओलंपिया के स्टेज पर। और ये चारों एथलीट्स ना सिर्फ ओलंपिया के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे, बल्कि I totally believe के दीज चार can do really amazing at Olympia stage, क्योंकि चारों में ही क्रेजी कैलिबर है, चारों ही पोटेंशियल रखते हैं और इनकी फिजिक में वो चीज़ दिखती है जो एक्चुअल में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स में कंपेटिटिव हो सकती है। And to be clear guys, मैं सिर्फ ओलंपिया में क्वालिफाई करने की बात नहीं कर रहा, क्योंकि आज के टाइम पर जैसे 70-70 एथलीट्स एक एक डिवीजन में क्वालिफाई कर जाते हैं, स्टेज पर चला दिए जाते हैं, इन चारों की जो मैं बात कर रहा हूँ वो इस कॉन्टेक्स्ट में कि ये एथलीट्स क्वालिफाई करके ओवरलुक नहीं होंगे एंड एक रिस्पेक्टेड प्लेसिंग क्रैक कर सकते हैं। These are all my favourite Indian athletes. तो चलिए guys, first athlete Indian rock Deepak Nanda. इनकी बायोग्राफी तो वैसे भी मैं पहले ही अपने चैनल पर बना चुका हूँ, बट गाइस इनमें वो आग है, वो फायर है जो एक एथलीट में ज़रूरी है। प्लस इनके जेनेटिक्स इनके हार्डवर्क को प्रॉपरली कॉम्प्लीमेंट करते हैं। Look at his muscle bellies, इनकी बाइसेप पीक्स, इनकी small waist, amazing muscle bellies ये कैरी करते हैं। एंड गाइस बिल्कुल श्रेडेड और पीक हिट करके आना ये जानते हैं। एंड जिस तरह की इनकी स्टोरी रही है, इनका स्ट्रगल रहा है, और उसके बावजूद थोड़ा सा भी इनकी जर्नी में ऐसा नहीं लगता कि ये अब सेटल हो गए हैं तो he is not looking forward to competing और डूइंग मोर। नो, ये अभी भी वही फोकस और वही गोल कैरी कर रहे हैं और एक्चुअल में प्रूव करना चाहते हैं अपने कैलिबर को। एंड इसीलिए मैं दीपक नंदा को नियर फ्यूचर में प्रो शो से क्वालिफाई करके ओलंपिया के स्टेज पर एक अच्छे एथलीट के रूप में देखता हूँ। Second athlete Rahul fitness. मैं लास्ट ईयर तक सच बोलूँ तो indian athletes को इतना फॉलो नहीं करता था। फिर आप में से किसी भाई ने मुझे बोला राहुल भाई को कवर करने के लिए, एंड जब मैं इनके इंस्टा हैंडल पर गया और मैंने इनकी यूट्यूब वीडियोस देखी और उसके बाद मुंबई प्रो के स्टेज पर जिस तरह के राहुल आए थे, जिस तरह की फिजिक ये कैरी कर रहे थे, that was insane. और ये वो एथलीट है गाइस जिनके genetics are on very superior level. I think इन्होंने खुद ही बताया कि ये लास्ट 15 साल से मसल को पीट रहे हैं, तो हार्डवर्क तो हमें पता लग ही गया, बट इनके जेनेटिक्स एक टॉप क्लास एथलीट के जैसे होने चाहिए, बिल्कुल वैसे ही हैं।
He is tall, wide, huge arms, great abdominal and back. Men's physique के स्टेज पर जो बैक चाहिए आज के टाइम में, जिस जिस तरह की बैक की थिकनेस और डेवलपमेंट आज के एथलीट्स लेकर आ रहे हैं, वो बैक अगर किसी एथलीट की इंडिया में है, जहां तक मैंने देखी है, तो वो है बस Rahul fitness. Amazing amazing genetics with crazy muscle bellies, already pro card holder हैं। बस अगर ये फोकस्ड रहें तो ऑनेस्टली गाइस मेंस फिजिक के स्टेज पर राहुल फिटनेस आने वाले कुछ सालों में एक्चुअल में इंडिया से एक अच्छी प्लेसिंग लाने का पूरा कैलिबर रखते हैं। This is hard work plus genetics, हर चीज़ इनके फेवर में है। थर्ड एथलीट हैं गाइस सिद्धांत जायसवाल, और इनके बारे में एक ही चीज़ गाइस, डेडिकेशन एंड परसिस्टेंस। बहुत से लोग बोलते हैं कि सिद्धांत जायसवाल के जेनेटिक्स उस लेवल के नहीं है, बट मैं सिर्फ एक ही चीज़ बोलना चाहूंगा उन लोगों से, genetics without hard work and persistence are nothing. Yes, genetics बहुत मैटर करते हैं, बट साथ ही आप किस लेवल पर अपनी फिजिक को, अपनी बेस्ट फिजिक को चेज कर रहे हो। For example Nick Walker, we all know and agree कि निक के पास वो क्रेजी शेप नहीं है जो दूसरे एथलीट्स कैरी करते हैं। एक ब्रॉड वेस्ट जिस पर वो बहुत ज़्यादा काम करके भी एक जेनेटिकली स्मॉल वेस्ट के कंपैरिजन में नहीं ला सकते, लेकिन he was fifth place holder last year और इस साल third place holder, beating aesthetics like Andrew Jacked, Samson Dauda, Brandon Curry. ये तीनों ही athletes in terms of shape and structure Nick Walker से बेटर हैं, लेकिन निक वॉकर इज कंसिस्टेंट और अपनी कंसिस्टेंसी से, अपने हार्डवर्क से, अपनी परसिस्टेंस वाले एटीट्यूड से उन्होंने प्रूव कर दिया है कि वो कहाँ बिलोंग करते हैं। और सेम चीज़ सिद्धांत के साथ भी है। कई अटेम्प्ट्स के बाद जब उन्हें प्रो कार्ड नहीं मिला, ही डिडंट स्टॉप। उन्होंने सबसे बेहतर होने की नहीं बल्कि अपने बेस्ट शेप को चेज करा, अपनी बेस्ट फिजिक को प्रेजेंट करने पर फोकस करा and see how far he has come. The core king का टाइटल सिद्धांत को ऐसे ही नहीं मिला ना। जब फाइनली इन्हें प्रो कार्ड मिला, these emotions were not unreal. ये थे उस स्ट्रगल के जो काफी बार नाकाम होने के बाद भी सिद्धांत करते रहे। ये टीयर्स थे उस हौसले के जिसने सिद्धांत का साथ नहीं छोड़ा, और ये टीयर्स थे उस बिलीफ के जो सिद्धांत ने अपने पर करी। सिद्धांत में वो फायर है, वो आग है जिससे he is not going to stop guys. इनका एटीट्यूड ही कुछ ऐसा है, आप इन्हें बीट कर दो, ये फिर आएंगे, फिर इंप्रूव करेंगे। He is not one to stop guys. तो वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल को दबा दो। एंड लास्ट एथलीट है गाइस आज के कंपैरिजन वीडियो के एथलीट sunit jadhav. वैसे इनकी फिजिक में अब थोड़ा सा डाउनफॉल सा दिखा है गाइस, क्योंकि जिस तरह से ये पिछले कुछ सालों में कम्पीट कर रहे थे, अनडाउटेडली साइज कम होल्ड कर रहे थे आज के कंपैरेटिवली, बट श्रेड्स और कंडीशनिंग इनकी बहुत ही ज्यादा सुपीरियर लेवल की होती थी, बिल्कुल ही पील आते थे ये। इनके कोच है Hany Rambod, but I really think कि एक डिस्टेंस की वजह से उस लेवल की कम्युनिकेशन नहीं है दोनों के बीच में। और साथ ही guys, if you ask me honestly, genetically Sunit Jadhav is very gifted. हाँ, कहीं कहीं लैक कर रहे हैं, बट कैलिबर इंसेन है sunit jadhav में भी। तो बहुत डिटेल में बात कर ली और शायद थोड़ा ऑफ टॉपिक भी चला गया। अब आ जाते हैं कंपैरिजन पर। तो गाइस sunit jadhav की हाइट है फाइव फीट नाइन इंच और shaun clarida की हाइट है five feet two inch. So first pose front double bicep and height का डिफरेंस देख रहे हो आप दोनों में ही। shaun clarida के आर्म्स में सेपरेशन देखिए और sunit jadhav के आर्म्स में कितना ज़्यादा डिफरेंस है सेपरेशन का और पील्ड और ड्राई होने का। sunit jadhav यहाँ पर काफ़ी सॉफ्ट साइड पर लग रहे हैं शॉन के मुकाबले। And yes, he was carrying water, वो पील्ड वाला सीन था ही नहीं गाइस, वो कंडीशनिंग नहीं थी सुनीत की जिसके लिए वो जाने जाते थे। शॉन के बाइसेप काफ़ी लॉन्ग और फुल हैं, जबकि सुनीत के बाइसेप हेड्स आर डिस्टेंट। देखिए फोर आर्म्स और बाइसेप में डिफरेंस। उसके बाद फोर आर्म्स अगर आप देखेंगे तो कितना ज़्यादा डिफरेंस है दोनों की ही फोर आर्म्स में।
शॉन के फोर आर्म्स कितने अमेजिंगली डेवलप्ड और एक एस्थेटिक प्रपोर्शनेट अपील उनके ओवरऑल आर्म्स में ऐड करते हुए, जबकि सुनीत के फोर आर्म्स आई थिंक उनका सबसे वीक बॉडी पार्ट है, बिल्कुल ही लीन विथ नो डेवलपमेंट, बिल्कुल फ्लैट साइड पर। लेग्स में सुनीत के थोड़ी सेपरेशन देखी जा सकती है but nothing compare to Shaun. Shaun के लेग्स देखिए नेक्स्ट लेवल ड्राई और separated with fibres clearly visible, बिल्कुल ही थिन स्किन, बहुत ही सुपीरियर कंडीशनिंग। सुनीत एक ह्यूज मार्जिन से लैक करना है लेग्स में। एब्डोमिनल पोर्शन में भी सुनीत और ड्राई आ सकते थे, क्योंकि शॉन तो भाई यहाँ पर बिल्कुल ही पतली स्किन के साथ और बिल्कुल ड्राई हैं। देखिए कितना पील्ड और डिटेल्ड एब्डोमिनल लग रहा है शॉन का। वो ग्रीनीनेस वाला एस्पेक्ट शॉन को और भी एक एज देता है। चेस्ट sunit jadhav का वाइट है अनडाउटेडली, बट वो मसल मैच्योरिटी और चेस्ट थिकनेस टोटली मिसिंग है इस वर्जन में इस shaun clarida के सामने। लैट्स सुनीत के are coming out good, but जैसा उनका फ्रेम है गाइस, जैसी उनकी वेस्ट है a little on the thick side compare to shaun clarida, उनको और ज्यादा अपने लैट्स को डेवलप करना पड़ेगा ताकि वो एक बेहतर वी टेपर दिखा पाए और एक एक्स फ्रेम बनाकर दिखा पाए, क्योंकि यही सेम लैट्स अगर आप थोड़ी सी स्मॉलर वेस्ट पर लगा दो, जैसे कि शॉन की वेस्ट पर, तो स्मॉलर वेस्ट होने की वजह से लैट्स विल लुक वाइडर और एक अच्छा बेटर एक्स फ्रेम निकल कर आएगा। तो गाइज यहाँ तो Shaun Clarida is very very dominating. Next pose है front lat spread and yes, Sunit यहाँ थोड़ी बेहतर कंडीशन में लग रहे हैं with fibres on his chest and clearer abdominal, but इस फ्रेम को अभी और भी फिल आउट करा जा सकता है। आर्म्स में और ओवरऑल थिकनेस ऐड करी जा सकती है, क्योंकि शॉन का फ्रेम फाइव टू के हिसाब से बहुत ही बैलेंस्ड वे में फुल है। वो कंडीशनिंग, वो ग्रेनीनेस, डैम मैन, सेपरेशन देखो कितनी ज्यादा पता लग रही है शॉन के डेल्ट्स और आर्म्स में, जबकि यही चीज बहुत ही सॉफ्ट पता लग रही है सुनीत की फिजिक में। स्किन के अंदर वाटर अभी भी काफी है सुनीत की फिजिक में, क्योंकि आर्म्स में भी अगर आप देखेंगे वो शार्पनेस मिसिंग है और वो सॉफ्टनेस पता लग रही है, वो डेफिनेशन मिसिंग है। एब्डोमिनल में खा रहे हैं बिल्कुल shaun clarida टोटली और लोअर बॉडी। अब sunit jadhav की इस फिजिक को देख लो, ये उनके किसी पिछले साल की है और इस फिजिक को देख लो कितना ज्यादा डिफरेंस है श्रेड्स का, सेपरेशन का, कंडीशनिंग का। और आई थिंक यही एक चीज बहुत ज्यादा लैक कर रही थी sunit jadhav की लोअर बॉडी की कंडीशनिंग। जबकि शॉन को देखेंगे तो क्या क्वाड्स लग रही है मैन, बिल्कुल ऐसा लग रहा है फटने को तैयार हैं, वाटर पूरी तरह से आउट है और कार्ब प्रॉपर लोड करने की वजह से मसल पूरी तरह से स्किन को पुश कर रहा है और एक एक्सप्लोसिव सी इल्यूजन बन रही है। नेक्स्ट पोज है साइड चेस्ट। अब ये एक स्ट्रॉन्ग पोज है sunit jadhav का। Sunit has a long chest, fibres अच्छे पता लग रहे हैं सुनीत के चेस्ट में, यहाँ पर फाइबर्स shaun clarida के भी पता लग रहे हैं, लेकिन sunit jadhav यहाँ अपने दूसरे पोज से कंपैरेटिवली ज्यादा श्रेडेड, ज्यादा पील्ड लग रहे हैं। अपने स्टमक को भी इन्होंने अच्छा होल्ड कर रखा है, ट्राइसेप तक इनकी पता लग रही है यहाँ पर, और आर्म्स में थोड़ा सेपरेशन देखा जा सकता है। सुनीत की फोर आर्म्स देखिए how peeled they are looking, but Sunit के फोर आर्म्स फिर वही बात, इतने पील्ड होने के बाद भी आर वेरी अनएस्थेटिक, बिल्कुल भी डेवलप्ड नहीं है इन टर्म्स ऑफ मास, बहुत ही पतले फोर आर्म्स ऑन ग्रेटर आर्म्स और इसीलिए बहुत ज़्यादा डिस्प्रपोर्शनेट से। डेल्ट्स और आर्म्स में सेपरेशन देखो शॉन की, एंड वहीं सुनीत की there is no separation coming, वो राउंडनेस और सेपरेशन मिसिंग है। साथ ही shaun clarida की बात करें तो नेक्स्ट लेवल ग्रेनीनेस, एक ग्रेनाइट वाली फिजिक, और इस चीज़ में मसल मैच्योरिटी में sunit jadhav सिर्फ अगर थोड़ा सा इंप्रूव कर गए और प्रॉपर कंडीशन आ गए तो ये पोज डेफिनेटली एक काफ़ी कंपेटिटिव पोज है सुनीत का, क्योंकि अगर आप लेग्स भी देखोगे तो साइड लेग में सेपरेशन जो सुनीत की पता लग रही है दैट इज अमेजिंग।
बस वो ड्राइनेस लैक कर रहे हैं जो शॉन क्लाइडा कैरी कर रहे हैं, जिसकी वजह से ग्लूट्स भी देखो कैसे हार्ड पता लग रहे हैं शॉन क्लाइडा के, जबकि सुनीत के are on the softer side. बाकी नेक्स्ट पोज है साइड ट्राइसेप्स, और यहाँ तो guys it's night and day वाला डिफरेंस। फिर चाहे आप कंडीशनिंग बोल लो, मसल हार्डनेस बोल लो या फिर सेपरेशन, शॉन बहुत ज्यादा आगे जा चुके हैं। सुनीत काफी सॉफ्ट स्मूथ लग रहे हैं इस पोज में, वो शार्पनेस मिसिंग है टोटली, एक काफी सॉफ्ट फ्लो। इवन आर्म में भी आप देख सकते हो किस लेवल की डेवलपमेंट और सेपरेशन शॉन दिखा पा रहे हैं। एक massive massive tricep guys, untouchable Shaun Clarida यहाँ पर, और सुनीत का एक काफी वीक पोज। नेक्स्ट पोज है रियर लैट स्प्रेड, एक वीक पोज sunit jadhav का। इसमें मुंबई प्रो के कंपेटिटर्स के आगे भी लैग कर रहे थे, टोटली बीट हो रहे हैं हर डिपार्टमेंट में। अगर आप लैट की विड्थ देखो शॉन की और फिर ये सुनीत की, Sunit Jadhav needs to add width on his back. साथ ही थिकनेस पर भी बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा, क्योंकि शॉन क्लाइडा की बैक की थिकनेस और development is on insane level. Look at the dense traps, बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स थिकनेस के साथ शॉन क्लाइडा अपनी बैक में प्रेजेंट कर रहे हैं, एंड sunit jadhav की back is lacking to a greater extent. Lower body में तो सिचुएशन और भी ज़्यादा खराब है, ग्लूट्स बहुत ही ज़्यादा soft compare to shaun clarida के striated ones, no separation at all between glutes and hamstrings. Hamstring size में तो लैक कर ही रही हैं, साथ ही कंडीशनिंग भी शॉन क्लाइडा से बहुत ज़्यादा दूर है, जबकि इनफैक्ट शॉन सुनीत को यहाँ पर एक एमेच्योर की तरह प्रेजेंट कर रहे हैं। काफ sunit jadhav की बिगर हैं, but entire body is so smooth and lacking so much condition कि शॉन के आगे Sunit is not standing anywhere in this pose. Shaun is like a beast here. Rear double bicep, और ये एक ऐसा पोज है जहां sunit jadhav की फिजिक में फाइबर्स और सेपरेशन बहुत अच्छी पता लग रही है। अनडाउटेडली sunit jadhav यहाँ मोर पील्ड मोर शेडेड लग रहे हैं अपने बाकी पोजेस से ज्यादा डिटेल्स दिखाते हुए, but lower body again same story. Hamstrings और ग्लूट्स में तो जैसे कसम सी है कि हम कंडीशन नहीं आएंगे भाई। शॉन को देख रहे हो कैसे स्ट्राइशंस आ रही हैं, आर्म्स में देखिए कैसे शॉन क्लाइडा की पीक्स लग रही हैं। Now this is a genetic thing, और sunit jadhav अनडाउटेडली अच्छे आर्म्स प्रेजेंट करते हुए with separation and fibres. Forearms का डिफरेंस आप यहाँ भी देख सकते हो, अच्छे डेवलप्ड आर्म्स में forearms with no mass, बिल्कुल सीधी लंबी स्टिक्स पूरे प्रपोर्शंस को गिरा रही हैं, बिल्कुल अनबैलेंस कर रही हैं सुनीत के आर्म्स को। रियर डेल्ट्स शॉन के इतने ज्यादा डेवलप्ड हैं कि वहां तो उन्हें मैच करना next to impossible. sunit jadhav के अपर बैक, रॉम्बॉइड्स और ट्रैप्स का area is looking well defined, बस थिकनेस और साथ ही वो मसल मैच्योरिटी जो over the year sunit jadhav can gain, उसकी जरूरत है। एक और चीज जो मैं यहाँ पर प्रेजेंट करना चाहूंगा गाइस, जो मैंने फ्रंट पोजेज में भी आई थिंक बोला था कि sunit jadhav को अगर इस डिवीजन में एक कंपेटिटिव एज लानी है तो अपने बैक पर, अपने लेट्स पर काम करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए इस पोज में कैसे शॉन लेट्स को ओपन करते हुए, how wide his lats are opening. Same ही चीज अगर आप देखोगे तो वहाँ टॉप सिक्स के हर कंटेंडर में थी, they were all carrying wide lats, उनके lats to waist ratio were amazing. यहाँ बैक पर सुनीत भाई को काम करना पड़ेगा और साथ ही lower back again is more on the softer side, जबकि शॉन तो एक ग्रेनाइट की तरह है। नेक्स्ट पोज है एब्स एंड थाइस। डेफिनेटली एक किलर पोज sunit jadhav का, क्योंकि इसमें अपनी ऑब्लिक्स जो बहुत ही शार्प आ रही हैं, एब्डोमिनल और फाइब्रस चेस्ट सब अच्छे से प्रेजेंट कर पा रहे हैं sunit jadhav. बस अगर यहीं पर और कंडीशन और ड्राइड स्किन के साथ sunit jadhav यहाँ पर होते तो ज़्यादा टाइटनेस उनकी फिजिक में पता लगती, जो इस वक्त शॉन की फिजिक में पता लग रही है। डेल्ट्स देखिए शॉन के, how hard and round develop. यही सेपरेशन और राउंडनेस सुनीत भाई को होल्ड करनी होगी अगर he has to do something incredible. But अगर आपको सुनीत भाई का ये पोज अच्छा लग रहा है तो ये देखो, अगर ये वर्जन sunit jadhav अब भी कैरी कर रहे होते तो आपको पता लगता how peeled, how shredded and amazingly condition he used to come. और ये एक ज़्यादा कंपेटिटिव वर्जन है शॉन के मुकाबले में। लोअर बॉडी में शॉन की ड्राइनेस और एकदम थिन स्किन जो है, जिसकी वजह से फैदर्स और स्ट्राइशंस नेक्स्ट लेवल आ रही हैं, उसके लिए तो सुनीत भाई को अभी बहुत काम करना पड़ेगा, क्योंकि सेपरेशन और मास तो वो अभी भी प्रेजेंट कर पा रहे हैं, बट उनकी स्किन काफ़ी थिक लग रही है, जैसे मसल और स्किन के बीच में वाटर की लेयर्स हों। वो पॉलीथीन वाली स्किन का इफेक्ट shaun clarida लाए हैं। shaun clarida की फिजिक में ग्रीनीनेस तो भाई आसमान पहुंच चुकी है और इसीलिए इनके ऐसे अवतार को देखकर आर्नोल्ड क्लासिक के लिए मैं और भी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। लास्ट पोज है मोस्ट मस्कुलर, और यहाँ पर अगर मैं अपर बॉडी में इक्वल भी कंसीडर कर लूँ, जो कि वैसे तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि शॉन के मसल देखिए डेल्ट्स और आर्म्स के तो बहुत ही ज़्यादा मसल मैच्योरिटी और ड्राइनेस कैरी कर रहे हैं और कार्ब लोड भी एकदम परफेक्ट है, तो फुलनेस भी मिस नहीं हो रही। और सुनीत का एक अच्छा पोज होने के बावजूद वो यहाँ पर सॉफ्ट है और आर्म्स में आप देखोगे तो how small and disproportionate they are looking इनकी अपनी ओवरऑल फिजिक के मुकाबले कोई मसल सेपरेशन नहीं है। एब्डोमिनल भी इट्स मोर लाइक एब्स और स्किन में वाटर है क्योंकि एक अलग ही एस्पेक्ट पता लग रहा है। लेकिन फिर अगर इनकी अपर बॉडी को इक्वल कंसीडर कर लें तब भी लोअर बॉडी में शॉन को बीट करना पॉसिबल ही नहीं है। ये देखो, ये सेपरेशन, ये हार्डनेस, ये feathers, striations, everything is missing on Sunit Jadhav legs. कोई सेपरेशन नहीं है, कोई हार्डनेस नहीं है, कोई स्ट्राइशंस नहीं है, वेरी वेरी लेस कंडीशनिंग। तो गाइज ये सारी चीज़ें हैं जिस वजह से शॉन एक डोमिनेटिंग चैंपियन रहे हैं इस साल। बाकी अगर आप चाहते हो मैं ऐसे ही और कंपैरिजन करूं टॉप indian athletes के इंटरनेशनल कंपेटिटर्स के साथ, तो कमेंट्स में ज़रूर बताओ। एंड आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो। Thank you, bye bye.